हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? हम इंडियंस को मीठा खाना बहुत ही पसंद होता है और कभी-कभी मन करता है कि कुछ मीठा बनाया जाए। तो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि बहुत ही टेस्टी पेड़े की रेसिपी, जिसे मैंने बनाया है सिर्फ दो चीज़ों से। जी हाँ दोस्तों, इस पेड़े को मैंने सिर्फ दो चीज़ों से बनाया है। मतलब घर में ही रखे सामान से आप जब भी आपका मीठा खाने का मन करेगा, ये बिल्कुल हलवाई जैसा पेड़ा आप बना सकते हैं। तो चलिए फटाफट से देखते हैं रेसिपी को। पसंद आए तो शेयर लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो जैसा मैंने आपको बताया, इन पेड़ों के लिए सिर्फ हमें दो ही चीज़ों की मेन ज़रूरत होगी। तो सबसे पहले मैंने रख ली गैस पर एक कढ़ाई और इस पर मैंने कुछ बूंदें पानी की डाल दी और अब इसमें मैं डालूंगी एक लीटर फुल फैट वाला दूध। ध्यान रखें कि आप इस तरह की मिठाई बनाने के लिए अगर फुल फैट वाला दूध लेंगे तो ज़्यादा अच्छी मिठाई जो है आपकी बनकर तैयार होगी। तो बस इस दूध को अब हमें पकाना है। ना तो बहुत ज़्यादा इस पेड़े को बनाने में झंझट है, ना ही बहुत ज़्यादा सामान चाहिए। तो देखिए दूध में उबाल आ गया है। बस अब आपको करना क्या है, इस दूध को पकाते चले जाना है। उससे पहले इसमें से दो तीन बड़े स्पून मैं दूध निकाल लूँगी गर्म होने के बाद और इसमें मैं कुछ धागे केसर के डालकर रख दूँगी। लेकिन अगर आपके पास केसर ना हो तो आप इस प्रोसेस को स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए दूध पर फोकस करते हैं। हमारा दूध पक रहा है। अगर आपके पास टाइम हो तो आप इसे हाई फ्लेम पर पका सकते हैं, लेकिन अगर कई बार ऐसा होता है काफ़ी सारे काम रहते हैं तो आप गैस का फ्लेम लो कर सकते हैं और बीच-बीच में इस तरीके से चलाते हुए इसे पकने दें। मैं केसर पेड़ा बना रही हूँ इसलिए मुझे कलर की कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब देखिए दूध हमारा पकते पकते हाफ कंसिस्टेंसी पर आ गया है। तो अब मैंने ले लिए वन थर्ड कप चीनी, यानी कि चार से पाँच बड़े चम्मच, और इस चीनी को एक साथ आपको नहीं डालना है। देखिए मैंने अभी सिर्फ दो टीस्पून चीनी डाली है और धीरे धीरे जैसे तीन चार मिनट ये पकेगा उसके बाद वापस आपको दो टीस्पून चीनी इस तरीके से आपको डालनी है। उससे क्या होगा कि जो चीनी है जैसे ही हम दूध में डालते हैं तो वो काफ़ी सारा मॉइस्चर रिलीज़ करती है और उससे जो दूध हमारा है पतला हो जाता है। और कई बार एक साथ सारी चीनी हम डाल देते हैं तो दूध में एक दाना सा बन जाता है। तो उससे बचने के लिए इसका टेक्सचर स्मूथ आए तो आपको चीनी बीच-बीच में इसमें थोड़े-थोड़े टाइम के बाद डाल देनी है। तो देखिए दूध गाढ़ा होता जा रहा है, थोड़ी सी चीनी और ऐड कर दी और इस तरीके से पाँच-पाँच मिनट के अंतर पे आप ये सारी चीनी डाल दें। बस मीठा इसमें थोड़ा सा ही डाला जाता है। एक लीटर दूध में वन थर्ड कप चीनी काफ़ी रहती है। अगर आप चीनी नहीं पसंद करते हैं तो आप इसमें मिश्री भी डाल सकते हैं। तो देखिए टोटल ये चीनी पाँच से छः चम्मच थी और मैंने सारी इसमें डाल दी है। और आप देख सकते हैं कि हमारे दूध का टेक्सचर भी कितना गाढ़ा एकदम रबड़ी वाला हो गया है। बस इस स्टेज पर आपको दूध को बिल्कुल भी चलाना नहीं छोड़ना है।
और अब मैंने जो केसर भिगाया था और इसमें ही मैंने थोड़ा सा केसरी फूड कलर मिक्स कर दिया है, जिससे एक अच्छा सा कलर इसमें आ जाए। लेकिन अगर आप फूड कलर नहीं डालना चाहते हैं तो आप नॉर्मल वाइट पेड़ा भी बना सकते हैं, क्योंकि सभी के पास फूड कलर वगैरह हर समय अवेलेबल नहीं होता। और बस अब इसको थोड़ा सा और पकाना है आपको, जब तक ये हल्का हल्का पैन से अलग ना होने लगे। तो देखिए कितना गाढ़ा जो ये हमारा दूध है होते जा रहा है। और आपने देखा होगा मेनली बस मैंने इसमें दूध और चीनी का ही इस्तेमाल किया है। अगर पसंद करते हैं तो फ्लेवर के लिए थोड़ी इलायची का पाउडर डाल सकते हैं, लेकिन मैं केसर वाला पेड़ा बना रही हूँ तो इसलिए मैंने इलायची नहीं डाली, मैंने जस्ट इसमें केसर का ही फ्लेवर रखा है। और कंटिन्यू चलाते रहें क्योंकि इस समय दूध चिपकने बहुत ज़्यादा लग जाता है, तो इसलिए आपको इस समय चलाना बिल्कुल नहीं छोड़ना है। तो देखिए आप देख सकते हैं दूध की कंसिस्टेंसी। अब मैं स्पैचुला से इस तरीके से इसको घुमा रही हूँ तो ये दूध बिल्कुल भी चिपका जैसा नहीं फील हो रहा है, मतलब दिखने में तो ये लिक्विड है। तो बस इस स्टेज पर गैस को आप बंद कर दें। अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो काफ़ी लिक्विड है, लेकिन आपको इसी कंसिस्टेंसी पर दूध को उबाल लेना है कि जब इसमें बस थोड़ा सा एक सार जैसा लगे, पानी बिल्कुल अलग ना फील हो। तो आप देखिए अभी थोड़ा सा ये पतला लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडा होगा तो ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। लेकिन अगर आपको डाउट लगे तो आप एक दो मिनट और पका सकते हैं। और अब मैं क्या करूँगी, इस तरीके से इसको फैलाते हुए पहले हल्का ठंडा करूँगी, लेकिन वो भी कंटिन्यू चलाते हुए। इससे क्या होगा, जो इसका टेक्सचर है वो बिल्कुल ही स्मूथ आएगा, एकदम दानेदार टेक्सचर नहीं रहेगा। जैसा बाज़ार में मलाई पेड़ा मिलता है बिल्कुल वैसा टेक्सचर इसका आ जाएगा। तो मैं इस तरीके से स्पैचुला से रगड़ते हुए इसको फैलाते हुए ठंडा कर ले रही हूँ। और अब आप इसे सात आठ घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें। तो देखिए सात आठ घंटे हो गए थे और हमारा मिक्स जो है कितना गाढ़ा और एकदम परफेक्ट हो चुका है। कई बार क्या होता है दोस्तों, हमारा जो मिक्स है वो थोड़ा सा लूज़ रह जाता है, तो भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप क्या करें, अगर आपके पास थोड़ा सा मिल्क पाउडर हो तो वो मिक्स कर सकते हैं, या फिर जो नारियल का बुरादा आता है उसको आप मिक्सी में चला कर डालें, डायरेक्टली ऐसे ना डालें क्योंकि बुरादा थोड़ा दानेदार होता है। तो आप मिक्सी में चलाकर एकदम फाइन पाउडर करके डालेंगे तो आपका जो पेड़ा है वो बिल्कुल स्मूथ बनेगा। तो देखिए मेरा मिक्स ऑलरेडी अच्छा बना था तो ये एकदम परफेक्ट सी कंसिस्टेंसी में आ गया है और मैंने सारे को हाथों से अच्छे से इकट्ठा करते हुए बिल्कुल स्मूथ कर लिया है। अब हाथों पर चाहे चिकनाई लगाएं या ना लगाएं, क्योंकि जो ये मावा बना है इसमें काफ़ी सारी चिकनाई रहती है। तो अब मैं क्या करूँगी, हमारे पेड़े इक्वली बने तो इस तरीके से बोर्ड पर इसको इस तरीके से रोल कर लूँगी। आप इसका टेक्सचर भी देख सकते हैं कि कितना स्मूथ और एकदम मुंह में घुलने वाला टेक्सचर इसका अभी से नज़र आ रहा है। और अब आप इसमें से इक्वली पीसेस कट कर लें, जितना बड़ा पेड़ा आप बनाना चाहते हैं। तो मैंने इस तरीके से आधा आधा इंच के पीसेस को कट कर लिया है।
अब अगर आप पेड़ा नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इसे नॉर्मली barfi की तरह भी किसी प्लेट में जमा सकते हैं। तो देखिए, अब मैं एक एक पीस को इस तरीके से लूँगी और बिल्कुल जैसे मार्केट में पेड़े आते हैं एकदम गोल शेप करके और बीच से हल्का सा अंगूठे से गड्ढा करूँगी। और इसमें जो भी आप ड्राई फ्रूट्स पसंद करते हैं, मेरे पास पिस्ता थे तो मैंने पिस्ता लगा दिए हैं। और इस तरीके से आप अपने सभी पेड़ों को तैयार कर लें। आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर एकदम हलवाई जैसा पेड़ा हमारा ये बनकर तैयार हो गया है। और इस तरीके से आप अपने सभी पेड़ों को बना लें। देखिए, हमारे सारे पेड़े बनकर तैयार हैं। आप इनका कलर, टेक्सचर देख सकते हैं कि कितना अच्छा ये मुंह में घुल जाने वाला मलाई पेड़ा हमारा बनकर तैयार हुआ है। मैं आपको एक पेड़े का टेक्सचर भी दिखाती हूँ कि कितना अच्छा एकदम सॉफ्ट पेड़ा ही हमारे बनकर तैयार हुए हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आप भी बनाइए टेस्टी सा मलाई पेड़ा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।